गुणित कोष्टक में उदाहरण चौदह। कोष्टक में दो एक्स धन पाँच गुणित कोष्टक में तीन एक्स की घात दो धन चार एक्स धन छः गुणनफल की घात बताइए। बहुपद दो एक्स धन पाँच, यह हमारा पहला बहुपद है। इसको हम दूसरे बहुपद को हम गुणा करेंगे तो यहाँ तीन एक्स का घात दो धन चार एक्स धन छः, ये हम दूसरे कोष्टक में लिखेंगे। अब हम पहले बहुपद के पहले पद को दूसरे बहुपद से गुणा करने के लिए पहला, पहले बहुपद का पहला पद दो एक्स गुणित दूसरे बहुपद का को पूरा यहाँ पे हम लिखेंगे तीन एक्स घात दो धन चार एक्स धन छः कोष्टक बंद। अब पहले बहुपद का दूसरा पद धन पाँच को हम पुनः दूसरे बहुपद से गुणा करने के लिए इसे हम कोष्टक में लिखेंगे तीन एक्स घात दो धन चार एक्स धन छः कोष्टक बंद बराबर दो एक्स जो है वो दूसरे बहुपद से के सभी पदों से गुणा होगा तो हमें प्राप्त होगा दो एक्स गुणित तीन एक्स घात दो धन दो एक्स गुणित चार एक्स धन दो एक्स गुणित छः धन पाँच गुणित तीन एक्स घात दो धन पाँच गुणित चार एक्स धन पाँच गुणित छः बराबर। यहाँ गुणा करने के लिए गुणांकों का गुणा होगा तो इन्हें हम कोष्टक में लिखेंगे दो गुणित तीन, इसके बाद चार एक्स गुणित एक्स घात दो धन दो गुणित चार पुनः एक्स गुणित एक्स धन दो गुणित छः जिसे हम कोष्टक में लिखेंगे और ये एक्स धन पाँच गुणित तीन एक्स घात दो धन पाँच चौक बीस एक्स धन पाँच छक्के तीस बराबर दो तिया छः एक्स घात एक्स घात यहाँ एक धन दो बराबर तीन धन दो चौक आठ एक्स घात एक धन एक दो धन दो छक्के बारह एक्स धन पाँच तिया पंद्रह एक्स का घात दो धन बीस एक्स धन तीस बराबर। अब हम सजाती पद को एक साथ लिखेंगे तो यहाँ छः एक्स का घात तीन अकेला है, इसे इसके बाद आठ एक्स का घात दो और पंद्रह एक्स का घात दो सजाती पद है, फिर धन बारह एक्स का धन बीस एक्स सजाती है धन तीस चरांक बराबर छः एक्स का घात तीन धन पंद्रह आठ तेईस एक्स का घात दो धन बारह और बीस बत्तीस एक्स धन तीस। चूँकि से x की सबसे बड़ी घात तीन है तो यहाँ बहुपद की घात तीन है।